नमस्कार दोस्तों, आज अपन हिस्ट्री के लेक्चर में यतीन्द्र नाथ दास के बारे में डिस्कशन करेंगे, जिनका सही नाम JATINDRA NATH DAS भी है। इनके बारे में डिस्कशन करेंगे और इन ये एक बहुत ही बड़े स्वतंत्रता जो संग्राम के बड़े क्रांतिकारी थे और इन्होंने अपना पूरा जीवन देश में न्यौछावर कर दिया। भूख हड़ताल के तिरसठवें दिन इनकी जान चली गई थी। इनके बारे में एक छोटा सा लेक्चर है और इनको ट्रिब्यूट भी मैं कर रहा हूँ, तो देखते हैं इनके बारे में। JATINDRA NATH DAS भारतीय क्रांतिकारी जो है, JATINDRA NATH DAS अथवा JATINDRA NATH DAS जो बांग्ला में ऐसे लिखते हैं इसको, 27 अक्टूबर 1904 में इनका जन्म हुआ, 13 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस में इनकी मृत्यु हो गई थी, यानी 25 साल की एज में, बहुत ही कम एज में इनकी डेथ हो गई थी, जिन्हें जतिन दास के नाम से भी जाना जाता है। भारतीय स्वतंत्रता कार्यकर्ता और हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन के सदस्य थे वो, यानी कि चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह, ये सारे एक ही, अ, जो, अ, उसके सदस्य थे। तिरसठ दिन की भूख हड़ताल करके इन्होंने लाहौर सेंट्रल जेल में अपने प्राणों का उत्सर्ग दिया। लाहौर सेंट्रल जेल में तिरसठ दिनों की कंटिन्यू भूख हड़ताल करने से इनकी डेथ हो गई थी। और इनके बारे में और अपन अब फैक्ट देखते हैं, अ, आगे देखते हैं इनके बारे में फैक्ट। अब देखो आगे JATINDRA NATH DAS के बारे में और भी अपन देख लेते हैं। JATINDRA NATH DAS जन्म 27 अक्टूबर 1904 को कोलकाता में हुआ। जब वे 9 वर्ष के थे तभी उनकी मां का देहांत हो गया था। उनके पिता ने उनका लालन, अ, पालन पोषण किया। पढ़ाई के दौरान ही वे जब गांधी जी ने असहयोग आंदोलन आरंभ किया तो यतीन्द्र भी आंदोलन में कूद पड़े। तो ये इनकी फोटो है, यतीन्द्र भी आंदोलन में कूद पड़े असहयोग आंदोलन के अंदर। इस आंदोलन, इस आंदोलन में भाग लेने के चलते अंग्रेजों ने उन्हें जेल में डाल दिया। जब ये आंदोलन धीमा पड़ा तो उन्हें शेष क्रांतिकारियों के साथ छोड़ दिया गया, मतलब ये आंदोलन ढीला पड़ा तो उनको भी छोड़ दिया गया। ये उनका फोटो है, उस समय का रेयरेस्ट फोटो है। और उसके बाद में आगे देखते हैं इनके बारे में। यतीन्द्र दास, अ, को राह मिल गई। उनके हृदय में अपनी मातृभूमि को स्वतंत्र कराने के लिए अथाह स्व-, अ, स्वप्न, अ, थे। असहयोग आंदोलन की विफलता के बाद उनके सपने टूटने लगे थे और अन्य क्रांतिकारियों की भांति उन्हें भी इस आंदोलन को वापस लेना समझ में नहीं आया। भाई उनके दिमाग में भी था असहयोग आंदोलन चलते रहना चाहिए, उसको वापस नहीं लेना चाहिए, क्योंकि अगर उसे वापस लेंगे तो फिर एक साथ संगठित जो है वो वापस इधर उधर हो जाएंगे। इनके बारे में थोड़ा पर्सनल डिटेल दे सकते हैं। जन्म इनका JATINDRA NATH DAS 27 अक्टूबर 1904 में हुआ, कलकत्ता जो ब्रिटेन, ब्रिटिश भारत का था हिस्सा। मौत इनकी हुई थी 13 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस में, 24 वर्ष की एज में, लाहौर ब्रितानी भारत में। मौत की वजह इनकी थी अनशन। इन्होंने तिरसठ वर्ष, अ, सॉरी, तिरसठ दिन का अनशन रखा। राष्ट्रीयता भारतीय थी। उपनाम था इनका जतिन या जतिन या जतीन्द्र दास जो भी है। पेशा इनका था स्वतंत्रता कार्यकर्ता। प्रसिद्धि का कारण इनका था चौंसठ वर्ष की, चौंसठ दिन की भूख हड़ताल के कारण और हिंदुस्तान रिपब्लिकन सोशलिस्ट एसोसिएशन के ही सदस्य थे। आगे देखते हैं। 1925 में जब, अ, जतिन कोलकाता के बंगभाषी कॉलेज में बीए कर रहे थे तब अंग्रेज सरकार ने उन्हें उनकी राजनीतिक गतिविधियों के लिए गिरफ्तार कर लिया। उन्हें मैमन सिंह जेल में डाल दिया गया, जहां उन्होंने राजनीतिक कैदियों के साथ होने वाले दुर्व्यवहार का विरोध में भूख हड़ताल शुरू कर दी। 20 दिन की भूख हड़ताल के बाद जेल के अधीक्षक ने उनसे माफ़ी मांग ली और उन्हें रिहा कर दिया गया। देखो, उनका इतना पावर था कि 20 दिन की भूख हड़ताल के बाद उनको रिहा करना पड़ा। ये इनकी एक तरीके से मेंटेलिटी बहुत स्ट्रॉन्ग थी। उसके बाद वे सचिंद्र नाथ सान्याल के साथ जुड़े, जिन्होंने हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की थी। सचिंद्र नाथ सान्याल ने उन्हें बम बनाना सिखाया। 1928 में उनकी भेंट भगत सिंह से हुई। भगत सिंह ने उन्हें हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन के लिए बम बनाने के लिए कहा। तो उस वक्त मतलब बम बनाने की कला में भी हमारे जो ये नौजवान थे, क्रांतिकारी थे, निपुण थे। आगे देखते हैं। इसके बाद सचिंद्र नाथ सान्याल के साथ जुड़े, उन्होंने हिंदुस्तान रिपब्लिक और बम बनाना सिखाया। वर्ष 1928 में उनकी भेंट भगत सिंह से हुई। भगत सिंह ने ही उन्हें हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन के लिए बम बनाने के लिए कहा था। चौदह जून उन्नीस सौ उनतीस में उन्हें क्रांतिकारी गतिविधियों के लिए फिर से गिरफ्तार कर लिया गया। उन्हें लाहौर केंद्रीय जेल में डाल दिया गया। लाहौर षड्यंत्र मामले में पूरक अभियोग भी उन पर चलाया गया। अब देखते हैं उनका जो लंबा वो जो अनशन था उसके बारे में क्या डिटेल है। लंबी, लंबा भूख हड़ताल या लंबी भूख हड़ताल। लाहौर जेल में भी उन्होंने अन्य क्रांतिकारियों के साथ आमरण अनशन शुरू कर दी। इस, इनकी मांग थी कि भारत के राजनीतिक कैदियों के साथ वैसा ही बर्ताव किया जाए जैसा यूरोपीय राजनीतिक कैदियों के साथ किया जाता है। उन्हें भी वे सुविधाएँ दी जाए जो यूरोपीय राजनीतिक कैदियों को दी जाती है। उल्लेखनीय है कि जेल में भारत के कैदियों की दशा अत्यंत दयनीय थी। उन्हें पहनने के लिए जो यूनिफॉर्म दिया जाता था उनकी बहुत दिनों तक सफाई नहीं होती थी। भोजनालय में चूहे एवं कॉकरोचों का बसेरा था, जिससे भोजन अत्यंत असुरक्षित था। भारतीय कैदियों को पढ़ने के लिए अखबार आदि कुछ नहीं दिया जाता था, न ही लिखने के लिए कागज़ दिया जाता था। इसके विपरीत उन्हीं जेलों में ब्रिटानी कैदियों के हालात बिल्कुल अलग थी। मतलब ब्रिटेन के कैदियों को तो अच्छी सुविधाएँ मिलती थी, पर भारतीय कैदियों के लिए वो अच्छी सुविधाएँ उस समय नहीं थी। ये बस उनका यही इस बात को लेकर ही विद्रोह था। ये भूख हड़ताल ऐसी हुई कि इसमें चर्चा हर जगह होने लगी। जेल के अधिकारियों ने उनकी भूख हड़ताल तुड़वाने का निर्णय लिया। उनके शरीर में जबरन रबड़ की नली से दूध डालने का प्रयास किया। इस प्रयास में दूध उनके फेफड़ों में चला गया। वह पीड़ा से भर उठे, लेकिन उन्होंने उपवास जारी रखा। उनकी स्थिति बिगड़ती चली गई। उनके भूख हड़ताल की कहानियां बाहर जाने लगी थी। लोगों के दिल में आक्रोश उत्पन्न हो रहा था कि भाई जतीन्द्र नाथ ने आ, वो जेल में भूख हड़ताल कर दी। जतीन्द्र दास ने 13 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को अंतिम सांस ली। वह भूख हड़ताल का तिरसठवां दिन था। उनकी लोकप्रियता का अनुमान इसी बात से लगाया जा सकता है कि उनके निधन के समाचार से सड़कें लोगों से पट गई थी और लोग बस उनके दर्शन, अंतिम दर्शन करना चाहते थे। मतलब एक तरीके से उनको स्वतंत्रता के रूप में, एक सिंबल के रूप में देखा जाने लगा। तिरसठ दिन तक उन्होंने भूख हड़ताल की थी। तत्कालीन रिपोर्टों के अनुसार लगभग पाँच लाख लोगों ने उनके अंतिम संस्कार में भाग लिया था। हरीश जैन, जिन्होंने hanging of the Bhagat Singh क्रांतिकारी घटनाओं की पूरी श्रृंखला में से संपादन किया, उनका विचार है कि जतिन दास उनके आत्म बलिदान और उनकी प्रतिक्रिया का ही परिणाम था कि अंग्रेजों ने किसी भी राजनीतिक कैदी का शव उनके परिजनों को सौंपने से इनकार कर दिया। इसीलिए भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव के शवों को सतलज नदी के तट पर आधी रात को गुप्त रूप से अंतिम संस्कार किया गया था। मतलब इन्हीं की वजह से, क्योंकि उन्होंने दिया, पाँच लाख की भीड़ आई थी उनके अंतिम संस्कार में, तो ये एक बहुत बड़ी बात थी। इसीलिए उन्होंने मतलब आगे से किसी का शव देना मना कर दिया। तो भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव के जो शव थे वो भी उन्होंने सतलज के पास जलाने की कोशिश की थी गुप्त रूप से, फिर लोगों ने पकड़ भी लिया था वहाँ पे। जतीन्द्र दास की अंतिम यात्रा में लाहौर से लेकर कलकत्ते तक लोग श्रद्धांजलि देने गए। उनके अंतिम दर्शन के लिए कानपुर रेलवे स्टेशन व जवाहरलाल नेहरू और गणेश शंकर विद्यार्थी के नेतृत्व में लाखों लोग उमड़ पड़े थे। हावड़ा रेलवे स्टेशन पर सुभाष चंद्र बोस ने नेतृत्व में पचास हज़ार लोगों ने श्रद्धांजलि उनको दी थी। तो ये हमारे एक क्रांतिकारी जिनके बारे में मैंने डिटेल से आपको बताया, इनका नाम था JATINDRA NATH DAS और इनकी भूख हड़ताल के कारण डेथ हो गई थी। बम बनाने की कला में निपुण थे। I hope आपको काफ़ी कुछ इससे हिस्ट्री के बारे में नॉलेज हुआ होगा और इसी के साथ धन्यवाद।